Bihar vidhan parishad सचिवालय में जो है एक नई भर्ती यहाँ पे निकल के आ चुकी है, जिसमें कि डाटा एंट्री ऑपरेटर और स्टेनोग्राफर के पद पे जो है नई वैकेंसी यहाँ पे निकाली गई है। साथ में और भी अन्य पद आप लोग यहाँ पे होने वाला है, यानी कि बहुत सारे जो पद हैं उस पर आप लोग का बहाली निकाला गया है और इसका जो नोटिफिकेशन है वो भी आप लोग यहाँ पे जारी हो चुका है। तो आज मैं आप लोग को जो है इसी बहाली के बारे में डिटेल में जानकारी देने वाला हूँ कि किस तरीके से ये वैकेंसी निकल के आई हुई है, क्या आप लोग का जो है योग्यता होने वाला है, कौन कौन से छात्र यहाँ पे आवेदन कर सकते हैं और कब से कब तक आप लोग का जो ऑनलाइन आवेदन है वहाँ पे चलने वाला है वो भी मैं आप लोग को यहाँ पे बताने वाला हूँ। तो इस बहाली के बारे में मैं आप लोग को जो फुल डिटेल में जानकारी देने वाला हूँ और ये जो है बहुत ही शानदार भर्ती आप लोग यहाँ पे रहने वाला है। अगर आप डाटा एंट्री ऑपरेटर के पद पर आवेदन करना चाहते हैं तो आपके लिए बहुत ही अच्छा मौका यहाँ पे होने वाला है। तो वीडियो को आप जो है पूरा जरूर देखिएगा, लेकिन उससे पहले अगर आपने जो इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो नीचे आप लोग को जो एक सब्सक्राइब का बटन दिख रहा होगा, उसको दबाकर आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। साथ में इस वीडियो को लाइक और शेयर कर दीजिए ताकि और भी जो लोग होंगे उनको यहाँ पे जानकारी मिल पाएगा और हम भी आपके लिए जो है इसी तरीके की जो अच्छी अच्छी वीडियो है वो हमेशा लाते रहेंगे। चलिए मैं आप लोग को यहाँ पे बताते हैं कि Bihar vidhan parishad बहाली में जो है कब से आप लोग का आवेदन होगा और क्या योग्यता आप लोग का रखा गया है और कौन कौन से पद पे आप लोग का जो बहाली है वो यहाँ पे होने वाला है।
तो यहाँ पे देखिए दोस्तों, मेरे पास जो ऑफिशियल नोटिस पड़ा हुआ है जो कि Bihar vidhan parishad सचिवालय की तरफ से यहाँ पे जारी किया गया है। और यहाँ पे आप विज्ञापन संख्या देखिए, विज्ञापन संख्या दो दो हज़ार चौबीस यहाँ पे रहने वाला है। और यहाँ पे जानकारी दिया गया है कि Bihar vidhan parishad सचिवालय के अंतर्गत एक प्रशासनिक संवर्ग में सहायक प्रशाखा पदाधिकारी, दूसरा आप लोग का डाटा कोषांग में डाटा एंट्री ऑपरेटर तथा स्टेनोग्राफर एवं आप्त सचिव संवर्ग में आशुलिपिक के रिक्त पदों पर सीधी भर्ती हेतु विज्ञापन संख्या दो दो हज़ार चौबीस का प्रकाशन। इन दोस्तों यहाँ पे क्या है कि आप लोग का तीन पद रहने वाला है। सबसे पहले सहायक प्रशाखा पदाधिकारी का पद रहने वाला है, सेकंड आप लोग का डाटा एंट्री ऑपरेटर का पद रहने वाला है और थर्ड आप लोग का जो है स्टेनोग्राफर का पद रहने वाला है। तो इन तीन पदों पे आप लोग का जो बहाली वहां पे होने वाला है। साथ में यहाँ पे जानकारी दिया गया कि जिसे पार्षद की वेबसाइट यहाँ पे वेबसाइट दिया गया है, इस वेबसाइट पर जाकर आप यहाँ पे देख सकते हैं। आगे मैं आप लोग को बताऊंगा कि कहां से आप लोग को जो नोटिफिकेशन डाउनलोड करना है, कहां से आप लोग को फॉर्म अप्लाई करना है, वो आगे मैं आप लोग को बता दूंगा। लेकिन फिलहाल यहाँ पे देखिए कि कब से आप लोग का जो आवेदन है वहां पे शुरू होने वाला है। तो ऑनलाइन आवेदन प्रारंभ करने की जो तिथि है वो बारह तीन दो हज़ार चौबीस यानी कि बारह तारीख से आप लोग का ऑनलाइन आवेदन शुरू कर दिया जाएगा और परीक्षा शुल्क भुगतान करने की प्रारंभ तिथि जो है बारह तारीख यहाँ पे रहने वाला है। और ऑनलाइन आवेदन भरने की जो अंतिम तिथि है वो आप लोग का जो है दो चार दो हज़ार चौबीस यहाँ पे रहने वाला है, यानी कि अभी जो है आप लोग का दो अप्रैल तक आवेदन यहाँ पे लिया जाएगा। बारह मार्च से आप लोग का जो आवेदन है वो यहाँ पे शुरू होने वाला है। परीक्षा शुल्क का भुगतान करने का भी लास्ट डेट आप लोग का सेम रहने वाला है, दो चार दो हज़ार चौबीस तक यहाँ पे रहने वाला है। तो ये जो है आप लोग का डेट हो गया। अब बात करते हैं कि आप लोग को क्वालिफिकेशन क्या क्या रखा गया है। तो आप नीचे आइएगा तो यहाँ पे देखिए आप लोग का जो बहाली है उसके बारे में फुल डिटेल में जानकारी दिया गया है। सबसे पहले यहाँ पे देखिए कितना कितना पोस्ट आप लोग का रखा गया है। तो यहाँ पे सहायक प्रशाखा पदाधिकारी का जो पद रहने वाला है, इसमें जो टोटल आप लोग का पोस्ट रहने वाला है, कुल पोस्ट यहाँ पे जो है उन्नीस यहाँ पे रहने वाला है। फिर सेकंड आप लोग का जो है डाटा एंट्री ऑपरेटर का बहाली है, जिसमें कि आप लोग का जो टोटल पोस्ट है वो पांच पद आप लोग यहाँ पे रहने वाला है। और आशुलिपिक यानी कि जो स्टेनो का पद है उसमें जो है दो पोस्ट आप लोग यहाँ पे रहने वाला है। तो इतना जो पद है वो आप लोग यहाँ पे रहने वाला है। नीचे आइएगा तो क्वालिफिकेशन के बारे में जानकारी दिया गया है। तो यहाँ पे जो है आप लोग का अलग अलग क्वालिफिकेशन रहने वाला है।
सबसे पहले सहायक प्रशाखा पदाधिकारी के लिए आप लोग का जो वेतनमान रहेगा वो चौवालीस हजार नौ सौ से लेके एक लाख बयालीस हजार चार सौ आप लोग का रहने वाला है। और नियम अनुसार जो भी आप लोग का भत्ता मिलता है वो भत्ता यहाँ पे दिया जाएगा। उसके बाद यहाँ पे जानकारी दिया गया कि राज्य केंद्र सरकार से मान्यता प्राप्त विश्वविद्यालय की स्नातक उपाधि, यानी कि अगर आप ग्रेजुएट हैं तो आप यहाँ पे आवेदन कर सकते हैं। साथ में हिंदी और इंग्लिश में जो है तीस वर्ड पर मिनट का आप लोग का टाइपिंग होना चाहिए, तो आप यहाँ पे आवेदन कर सकते हैं। साथ में वंचित योग्यता में जो है कंप्यूटर पाठ्यक्रम में जो है प्रमाण पत्र जिसे ए आई सी टी ई के द्वारा आप लोग यहाँ पे मान्यता प्राप्त हो तो उसका आप लोग यहाँ पे जो सर्टिफिकेट है वो आप लोग यहाँ पे लगाना होगा, यानी कि कंप्यूटर का जो सर्टिफिकेट है वो आप लोग यहाँ पे लगाना होगा। अब सेकंड आप लोग का जो पोस्ट रहने वाला है वो डाटा एंट्री ऑपरेटर का बहाली रहने वाला है। इसमें सैलरी पच्चीस हजार पाँच सौ से लेकर इक्यासी हजार एक सौ आप लोग का रहने वाला है। साथ में यहाँ पे जानकारी दिया है कि राज्य सरकार या केंद्र सरकार द्वारा मान्यता प्राप्त किसी संस्था या इंटरमीडिएट परिषद की इंटरमीडिएट की योग्यता, यानी कि कम से कम आप इंटर पास हैं तो आप यहाँ पे आवेदन कर सकते हैं। कंप्यूटर पर आठ हजार की डिप्रेशन प्रति घंटा की गति जो है आप लोग यहाँ पे रहना चाहिए। और वंचित योग्यता में आप लोग का जो है कंप्यूटर पाठ्यक्रम में प्रमाण पत्र ए आई सी टी के द्वारा आप लोग यहाँ पे जो मान्यता प्राप्त हो या फिर जो है N I E L I T के द्वारा आप लोग का मान्यता प्राप्त हो तो आप यहाँ पे लगा सकते हैं। यानी कि इसमें भी आप लोग का जो कंप्यूटर का सर्टिफिकेट है वहाँ पे लगने वाला है। टाइपिंग का सर्टिफिकेट नहीं लगेगा, लेकिन कंप्यूटर का सर्टिफिकेट आप लोग यहाँ पे लगने वाला है। फिर अगला जो आप लोग का पोस्ट है वो आशुलिपिक यानी कि steno का पोस्ट रखा गया है। इसमें भी सैलरी आप लोग का पच्चीस हजार पाँच सौ से लेकर इक्यासी हजार एक सौ रहने वाला है। और इसमें अगर आप ग्रेजुएट हैं तो आप यहाँ पे आवेदन कर सकते हैं। और आंसू लेखन में जो है अस्सी वर्ड प्रति मिनट आप लोग यहाँ पे रहना चाहिए। और हिंदी टंकन और अंग्रेजी टंकन में जो है कम से कम तीस वर्ड प्रति मिनट होना चाहिए, तो आप यहाँ पे आवेदन कर सकते हैं। तो ये जो है आप लोग यहाँ पे रहने वाला है। और सभी में जो है आप लोग का कंप्यूटर का जो सर्टिफिकेट है वहाँ पे मांगा जा रहा है, तभी आप यहाँ पे आवेदन कर पाइएगा। आवेदन जो है बारह तारीख से आप लोग यहाँ पे शुरू होगा। बाकी अगर आप और चाहें तो यहाँ पे डिटेल में आप लोग का पूरा जानकारी दिया हुआ है, आप यहाँ पे पढ़ सकते हैं। मिनिमम जो है डाटा एंट्री ऑपरेटर में अठारह आप लोग का एज लिमिट यहाँ पे रखा गया है। और मिनिमम जो है आप लोग का सहायक प्रशाखा पदाधिकारी और आशुलिपि के लिए इक्कीस यहाँ पे रखा गया है। यानी कि इन दोनों के लिए अगर आपका उम्र इक्कीस साल है तभी आप यहाँ पे आवेदन कर पाइएगा। अधिकतम उम्र की बात करें तो अनारक्षित के लिए आप लोग का सैंतीस साल जो है मैक्सिमम रहने वाला है। और महिलाओं के लिए आप लोग का बयालीस साल यहाँ पे रहने वाला है, जो कि अनुसूचित जाति अनुसूचित जनजाति से आते हैं। और जो जनरल वाली महिलाएं होंगी उनका चालीस साल यहाँ पे रहने वाला है। तो इस तरीके से आप लोग का जो है जानकारी यहाँ पे दिया गया है। अगर आप चाहें तो इसको पढ़ सकते हैं। अब बात करते हैं कि आप लोग को आवेदन कहाँ से करना है या फिर अगर आप लोग को ये नोटिफिकेशन डाउनलोड करना है तो ये नोटिफिकेशन आप कहाँ से डाउनलोड कर पाइएगा। तो उसके लिए आपको करना क्या है, आपको सीधे जो है अपने गूगल में जाना है और वहां पे लिखना है वाई टी सी। आप यहाँ पे जो वाई टी सी देख रहे हैं ये आप लोग अपने गूगल में लिखिएगा। सबसे पहला जो लिंक मिलेगा उस पर क्लिक करके आपको जो है इस वेबसाइट पर चले आना है। फिर आप लोग को नीचे आना है, लेटेस्ट अपडेट सरकारी योजना लेटेस्ट जॉब का ऑप्शन मिलता है। लेटेस्ट अपडेट में आप लोग को चेक करना है बिहार विधान परिषद भर्ती, यहाँ पे आप लोग को देखने को मिल जाएगा। इस पर आपको क्लिक करना है, नहीं तो लेटेस्ट जॉब में भी आप चेक कर सकते हैं। जहां पे भी आप लोग को लिंक मिलता है इस पर आपको जो क्लिक करना है। कुछ इस तरीके से आप लोगों का पोस्ट यहाँ पे ओपन हो जाएगा। इसका डायरेक्ट लिंक आप लोग को डिस्क्रिप्शन में और comment में मिल जाएगा, तो वहां से क्लिक करके आप डायरेक्टली जो है इस वेबसाइट पे आ सकते हैं। फिर आप लोग को नीचे करना है, मैंने पूरा जानकारी दे रखा है, आप सबसे नीचे आइएगा तो यहाँ पे देखिए आप लोग का इंपॉर्टेंट लिंक्स का ऑप्शन है और यहीं पे फॉर ऑनलाइन अप्लाई का लिंक है। जब आप लोग का लिंक एक्टिव किया जाएगा तो यहाँ पे लिंक दे दिया जाएगा, यहाँ से आप अप्लाई कर सकते हैं। और चेक ऑफिशियल नोटिफिकेशन का लिंक है, क्लिक पे क्लिक कीजिएगा तो ऑफिशियल जो नोटिस है वो आप लोग यहाँ पे डाउनलोड हो जाएगा। तो इस तरीके से आप लोग का जो बहाली है वहाँ पे निकल के आया हुआ है, मैंने आप लोग को वहाँ पे जानकारी दे दिया है।
आशा करते हैं कि आपको वीडियो पसंद आएगा। अगर वीडियो पसंद आए तो लाइक इस वीडियो को, सब्सक्राइब कीजिए हमारे चैनल को, साथ ही शेयर इस वीडियो को ताकि और भी लोगों को जानकारी मिल सके। हम मिलते हैं आपको अगली वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।